हालो स्टुडेंट्स दिस चिये किर्ष्टन गुमावत एंट इस वीडियो इस फोर दोज स्टुडेंट्स वार अपेरिंग इन प्लस वन कोमर्स देश्ट्स प्लस वन कोमर्स में आपको मेनली फोर सब्जेक्ट बनने पढ़ेंगे जिसमें अकांटन सी एजे वेरी वेरी इपोर्टर्ट सब्जेक्ट तो लेट वी स्टार्ट अकांटन सी अडियो अदियोट से दिस्ट्रेंट्स तुड़े वी आर गोली डिस्कस बीसिक अकांटिंग ट्रम्स किसी भी सब्जेक्ट को जानने के लिए उस सब्जेक्ट की अगर बेसिक टरम्स हमें पता हो तो सब्जेक्ट को समझना बड़ा ही आसान हो जाता है तो लेट वे स्टार्ट बेसिक अकाउंटिंग टरम्स फर्स्ट अफोल जिस सब्जेक्ट को हम पढ़ रहे हैं उसी का ही हमें मिनिंग पता होना चाहिए Цеा है फ्रल्स्ट अटशेर अपता हैं लग्रम का सब्सक्राणाक्र का सब्सक्राणा की की average सब्सक्राणाई तरwaćaran ठीजर घ्रीपकलष, गष janwijini, चार। हमन्तवाइस, प्रेपल प्रे वे इस रहावा के है ऐnsinn पिर्य कुरेट जावण हिंग, आपले प्रेंखogi, थैजल मेन N कोषक दूल के हैं कि इतिछ स्धनेंट ठीजि एक ब्रांच विस्ट्धिवेव्गिय। एक सब्जेक्ट है जिसमें हम स्टेडी करेंगे हैं citizens icherung करने कर πα thrennial सिर्ट्टिंग करने का प्रो सेज़ा में मैं मौतकि क्यों धाकॉंटिंग करने के लिए कौन से प्रिंसिपल फोलो की जाते हैं और अकाउंटिंग प्रक्टिकली वे में कैसे की जाती है उस सब्जेक्ट को उस ब्राइन चोब स्टडी को ही हम बोलते हैं अकाउंटेंट से इसका परपर्ज होता है इस यूज़ टू कम्मुनिकेटिंग फिनेंशल इंफर्मेशन तू यूजर इसका उप्योग अकाउंटिंग के जो रिजल्ट्स हैं फिनेंशल इंफर्मेशन हैं उनको डिफ्रेंट यूजर्स को डिफ्रेंट यूजर्स को कम्मुनिकेट करने के लिए किया जाता है तो दिश्वाजदा अकाउंटेंज से यानि एक ऐसी ब्रांच भी स्टड़ी जिसमें प्रिंशिप्ल्स थ्योरी एंड प्रक्टिस अव अकाउंटिंग कि स्टेडिक की जाती है और इसका उप्योग फाइनिंशल इन्फर्मेशन के यूजर्स को कम्मुनिकेट करने के लिए किया जाता है तो दिश्वाजदा अकाउंटेंज सेकेंड ट्रम अकाउंटिंग बने वे श्टुडेंट्स आर कंफ्यूज बिट्विन बोथ ट्रम्स अकाउंटिंग अकाउंटेंज सी उनके अकोडिंग ये दोनों ट्रम्स एक ही है वत डियर स्टुडेंट्स बोथ हर दीज ट्रम्स आर डिफरेंट ये वे अकाउंटिंग वे एडिटिंग्टिंग में इडिनिंटिफाइंग recording measuring the financial transactions in a systematic way, यानी जब financial transactions को, हम इसको डेटेल में डिसकस करेंगे, वाटर दो financial transactions, जब financial transactions को identify किया जाए, रिकोर्ड किया जाए वीजर किया जाए तो उस सिस्टेमेटिक वे ओफ रिकोर्डिंग को ही हम अकाउंटिंग कहते हैं यानि इन शोट वीकेंड से सिस्टेमेटिक रिकोर्डिंग ओफ फाइनिशल ट्रांजेक्शन्स और कोल्ड अकाउंटिंग जब ट्रांजेक्शन्स को सिस्टेमेटिक वे में रिकोर्ड किया जाता है तो उसे हम बोलते हैं अकाउंटिंग लेट वी डिसकश्ट टोपिक नवसुरी पेशिक्टरम नंबर थ्री अकाउंट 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 इट जे अकाउंट आ काउंट प्लेस और परफर्मा पेशंट हिसा लेठ पारफर्मा वी मिवेट नवमेटिंग एटं ऑ में लेठ प्लेस मेरे ट्लाइर अचाउंट वेश्ट को अच्टवों कांट्वीk Here are transactions, at which transactions of same nature are recorded एक ऐसी जगह यह ऐसा परभॉर्माय फॉर्मेट जहां पर जो फाइनिंशल ट्रांजेक्शन्स होंगे जो सेम नेचर के हों उन्हें वहां पर रिकॉर्ड किया जाएगा तो उस प्रोसेस को ही हम बोलेंगे सुरी उस प्लेस को ही हम बोलेंगे अकाउंट लाइक ट्रांजेक्शन्स विद राम जितने भी ट्रांजेक्शन्स आपने राम के साथ किये और रिकोड़ेड इन राम अकाउंट ट्रांजेक्शन्स इन कैस जितने भी ट्रांजेक्शन्स कैस में की जाते हैं रिकोड़ेड इन कैस अकाउंट तो स्टुडेंट्स अकाउंट एक ऐसे जगह का या ऐसे प्रफोर्मा का नाम है जहां पर ट्रांजेक्शन्स विद रांजेक्शन्स होते हैं सेम नेटर के सेम पर्सन या सेम थिंक से रिलेटेड हों उन्हें एक ही जगह पर रिकोड़ कर दिया जाता है ओल अकाउंट्स है टू साइड जितने वी अकाउंट्स होते हैं उनके दो साइड होते हैं कि दैटिज डैबिट साइड इंशोट डियार एंड क्रेडिट साइड दैटिज शी आर तो स्टुडेंट्स जब भी ट्रांजेक्शन्स को एक सिस्टमेटिक प्लेस पे सिस्टमेटिक वे में रिकोड़ किया जाता है तो उसे अकाउंट बोलते हैं और जितने वी होते हैं उन्हें उनके दो साइड होते हैं एक डैबिट साइड और दूसरा क्रेडिट साइड डैबिट साइड को डियार और क्रेडिट साइड को सी यार कई वार अक्सर बच्चे कुछन पूछते हैं सर इनको डैबिट में डियार और क्रेडिट में सियार क्यों लिखा जा आता है क्रेडिट में दो सी आर समझ आता है कि सी आर शुरू के दो वर्ड वाट इस्टुदेंट्स इस कम्लेटली रॉंग कि विकोज शोरी फॉर इंटरॉप्शन आए डिस्कसिंग अकांट कि अकांटिज वी अबदेश और परफोर्मा दूटिंश्यंग सोव शेम नीचर ऐसे अरिकोड़ेद एक ऐसी जगहेस चाहिए नेटर के ट्रॉंजर को शें प्लेस पर रिकोड किया जाता है like transaction related to RAM, are recorded in RAM account, transaction related to cash, are recorded in cash account, All accounts, जितने वी accounts होते हैं, उनके two side होते है, that is debit side and credit side, debit के लिए DR का इस्तमाल और credit के लिए CR का इस्तमाल किया जाता है स्टुडेंट्स का अक्सर कुश्चन होता है कि सब CR में तो क्रेडिट में तो CR सही है बट डेबिट में DR क्यों यूज किया जाता है बेटा जो आपने CR फस्ट टू लेटर उठाए हैं वो आपकी अजम्शन रोंग है इसको आप करें डेबिट में DR में D का मतलब डेविट R का मतलब रेफर जब किसी अकाउंट को डेबिट किया जाता है तो उसका मतलब होता है कि इसे डेविट रेफर किया जा रहा है और क्रेडिट में CR इसलिए यूज कहता है C for credit R for रेफर So students You have to use Debit Raffer and Credit Raffer Transaction Number So return number 4 Financial Transactions Financial Transactions are Those Transactions Which having Some Monetary Value यानि ऐसे ट्रांजेक्शन्स जिनको मन्नी में में मेजर किया जा सके Monitor कि में आसे त्रांजेक्शन्स जिसे हम मनी के रूप में कैलकुलेट कर सकें मनी के रूप में हैं जिनका माप कर सकें उन्हें हम बोलते हैं financial transactions so students transactions asset transactions जो मनी में calculate किये जा सके वो financial transactions में count होते है for example एक्स पर्चेज गोड़्स इन कैश रुपीज 8000 एक्स ने 8000 रुपे का सामान खरीदा तो यहां पर इन सामान की जो value है monetary value 8000 रुपीज है तो इस transaction को एक्स के लिए एक्स के लिए financial transaction बोला जाएगा यानि asset transaction जो कुछ monetary value रखते हों उन्हें हम बोलते हैं financial transactions जो दिश वाज दा फोर्थ accounting ट्रॉम नेक्स ट्रॉम इस अब हम डिसकस करेंगे शर्य ट्रांजेक्शन क्या होते हैं तो dear students, transactions are, transactions are, events happening, happening, between two parties, transactions are, events, ऐसे events जो पार्टी के दो पार्टी के बीच में घटित होते हैं, उन्हें हम बोलते हैं transactions, for example, x purchase goods from y, अगर x और y के बीच में कोई transaction हो रहा है, कोई event हो रहा है, तो उसे बोलेंगे हम transaction, यानि किसी भी event को, किसी भी event को, financial transaction बनने के लिए, के monetary value का होना आपे जरूरी है, so we can say, transaction can be categorized into two types, financial transaction and non-financial transaction, you know very well, financial transactions are those transactions, which having some monetary value, and non-financial transactions are, transactions which does not have any monetary value, so these are the two types of transaction, तो books of accounts में, accounting में, केवल financial transactions को ही record किया जाता है, next term is, capital, हिंदी में, इससे बोलते हैं, पुंजी, पुंजी का, नाम सुनते ही, आपके माइंड में, यह आ जाता है, कि जो पैसा, owner, लगाता है, किसी बिजनेस को शुरू करने के लिए, उस amount को ही हम बोलते हैं, capital, तो इसको हम इंगलिश में translate कर लेते हैं, amount invested by proprietor और owners in his business, जो भी पैसा, जो भी धन, proprietor या owner, अपने business में लगाता है, उस amount को ही हम बोलते हैं, capital, यहां पर amount का मतलब cash से बिलकुल भी नहीं है, capital can be in following forms, capital in forms में हो सकती है, capital cash के form में है, bank balance के form में है, assets के form में है, stock के form में है, etc. तो capital can be in any form, it can be cash, it can be bank balance, it can be assets, it can be stock, proprietor, अपने घर से, अपनी जेब से, कुछ भी पैसा कुछ भी अगर business में लगा रहा है, तो वो उसकी capital मानी जाएगी, इसका एक rule होता है, capital इसे internal liability for business capital जो है, वो बिजनस की एक liability है, और liability, internal liability के रूप में, यानि एक business जो अपने ओनर से separately identity रखता है, we have already discussed, business business entity, यह इसका business है, और यह owner है, एक्स company is a business, एंड राम is owner, तो accounting point of view से, both are, separate, only from the point of view of accounting, तो जब एक्स ने, इस पर्सन ने, सपोज का नाम राम है, तो राम ने, जब बिजनस में पैसा लगाया, तो बिजनस की एक liability, एक responsibility, राम को वापस लोटाने की है, राम इसे internal person, तो हम कह सकते हैं, it is an internal liability for business, राम को पैसा वापस लोटाना, बिजनस के एक internal liability है, राम इस owner, जब भी owner के लिए कोई responsibility होती है, बिजनस की, तो उसे internal liability के रूप में देखा जाता है, capital, always, increased, by, profits, and, decrease, by, losses, and, profit capital को increase करते हैं, और losses capital को decrease करते हैं, so, it is the complete detail, इसके अलावा अगर कोई point होगा तो हम, class में discuss करेंगे, next point is, drawings, यहां पे, capital का, just opposite, जो transaction है, वो होगा, drawings, यानी, amount, goods, or assets, amount, goods or assets, amount, goods or assets, owner, forage, personal, private, family, or domestic use, जाबे, धन, or domestic use, जाबे, वस्तू, या संपत्ती, assets, एक owner, अपने personal, यूज के लिए, private, यूज के लिए, family, or domestic, यूज के लिए, वहां से withdraw कर लेता है, withdraw का हिंदी का मीनिंग होता है, निकालना, जब वहां से वह निकाल लेता है, for the purpose of each personal use, private use, और domestic use, तो उस amount को, उस good को, उस assets को, ही drawing बोला जाएगा, यानि, इसका impact capital के उपर negatively होगा, आएगा, for example, राम पेड, टूशन फी, और जाएगा, आएगा, अज़िटे पेडाएगा, अज़िए आएगा, इस बिजनस, आएगा, अज़िए आएगा, नमबर टू, राम, यूज, बिजनस फरनिचर, इन हीज, हाउस, सबोज राम के घर का, फैन खराब हो गया, राम के घर का, फैन खराब हो गया, गर्मियों का टाइम था, और उसके बिजनस में, उसके बिजनस की जो, बिल्डिंग है, उसमें दो फैन एक्स्ट्रा लगे हुए थे, तो उसने वहाँ से एक फैन, हटा के, अपने घर पे लगा लिया, तो जितनी वैल्यू का वह फैन है, उतनी वैल्यू के उसने ड्रोइंग कर ली, आड़िए, एक्जम्पल नम्बर थी, राम, यूज फिछीन, निसे एक्टन, इतम्स, लाइक, सुगर, टी, फ्रॉम हिजे बिजनेस राम ग्रोसरी शोप का काम करता है और वहां से उसने शूगर और टी अपने बिजनेस से विड्रो कर ली अपने घर के यूज के लिए तो ये भी उसका ड्रोइंग माना जाएगा रूल के इसका ट्डर्ग कर देयए बट्रोई कर लादिन आएगा बालो ओर ंखना एम्पक्त ओन केपिटल डरों जाएगी तो यह जब भी रॉपीटल जर्दूएंट्ट रेदे डेटिश्ट जाएगी So dear students, this was the seventh term. Drumming. So, today these are very very important topics, very important terms. In next lecture, we discuss balance of the terms. Thank you so much.